हेलो स्टूडेंट्स वेलकम अगे मेटा और आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे वर्कशीट नमबर 83 ठीक है शिक्स टू एर्थ के बच्चो के लिए ये वर्कशीट है जो कि 9th October 2020 के लिए आप जो है सिख्षा निदेशाला की तरफ से आपके लिए शेडूल की गई है और ये वर्कशीट जो है ये कोई subject specific वर्कशीट ये नहीं है तो इसके लिए आप एक पतली सी अलग से copy इस तरह की वर्कशीट के लिए लगा सकते हैं अब देखिए स्टार्ट करते हैं यह है चित्र आपको किसकी याद दिलाता है सोच कर लिखे सभी बच्चे जानते हैं कि य है चित्र जो है हमें किसकी याद दिला रहा है हमें हमारे school की याद दिलाता है ठीक है सभी बच्चे जानते हैं COVID-19 महामारी के कारण आप सब बच्चे school नहीं जा पा रहे हो और अपने school को सभी बच्चे miss करते हैं याद करते हैं तो बच्चो आपको यहाँ पर लिखना है यह चित्र आपको किसकी याद दिलाता है सोच कर लिखें तो आप लिखेंगे यह चित्र हमें हमारे school की याद दिलाता है school या विध्याले तो आप ऐसे लिखेंगे school या विध्याले की यह हमें याद दिलाता है next आपके विध्याले का पूरा नाम क्या है लिखेंगे तो ब प्राश्न तीन विद्धाले की कौन सी जगए आपको सबसे प्यारी लगती है और क्यों तो सभी बच्चे विद्धाले में अलग-अलग जगए जो है जैसे कुछ बच्चे को लाइब grounded i पसंद है कुछ बच्चों तो बिटा मुझे जो है लाइब्रेरी सबसे ज़्यादा पसंद है क्योंकि लाइब्रेरी में बहुत अच्छी अच्छी कहानियों की किताबें मिलती हैं और बहुत कुछ नया पढ़ने को मिलता है तो इस तरह से हम इसका आंसर लिख सकते हैं नेक्स कोशन देखिए प्रशन चार है अगर कुछ दिनों के बाद आपका विधाले आपके लिए खुल जाए तो आप किन-किन बातों का ध्यान विधाले में रखेंगे सोच कर रिखे तो बिटा देखे जैसे कि कई बार न्यूज में आता है कि विधाले जो है वो शुरू हने वाले हैं स्कूल आप हमारी फइल हुई है उससे हम कैसे अपना बचाव कर सकते हैं मास्क लगा खर कर सकते हैं ठीक है कि सैनेटाइजर अपना बचाव कर सकते हैं तो आईए इसको देखेंगे लिखोगे कैसे आप तो बेटा आप यहाँ पर यह जो है चार तरीके हैं जिनको आप यहाँ पर लिखेंगे पहला क्या है मास्क पहनेंगे ठीक है उसके बाद एक दूसरे के साथ सामजिक दूरी का खयाल रखेंगे हाथों को समय समय पर धोएंगे और एक दूसरे के साथ कोई भी वस्तू सांचा नहीं करेंगे तो यह चार तरीके हैं जिनसे आप खुद का बचाव कर सकते हूँ नेक्स क्वेश्चिन प्रशन पांच क्या है अपने मित्र से बाचीत करके लिखिए कि विध्यल्य को साथ स्वच्छ और सुन्दर रखने में आप और आपका मित्र क्या क्या सयोग कर सकते हैं तो सभी बच्चे जो है स्कूल को साथ स्वच्छ और सुन्दर रखने में कैसे कैसे अपना योगदान दे सकते हैं, अपने सुझाव आपको यहाँ पर लिखने हैं, उधारन के लिए मैं आपको कुछ एक्जामपल यहाँ पर बता रही हूँ, तो बिटा यह कुछ तरीके हैं जिनसे आप अपना योगदान अपने स्कूल को स्वच्छ साफ सुंदर बनाने में क कर सकते हो, पहला पॉइंट क्या है, स्कूल को गंदा नहीं करेंगे और सफाई का विशेश ध्यान रखेंगे, दूसरा जो भी कूडा कच्रा है उसको डस्ट बीन में डालेंगे, सभी स्कूलों में जो है डस्ट बीन रखे हुए होते हैं जगे जगे पर, तो आप कूडा क कच्रा जो है क्या करेंगे वो डस्ट बीन में डालेंगे, ज्यादा से ज्यादा पेड लगाएंगे ताकि जो हवा है वो स्वच्छ रहे, सुन्दर सुन्दर फूलों की क्या रियां बनाकर उनकी देख बाल करेंगे, फूलों को नहीं तोडेंगे, इस तरह स्कूल को साफ और सुन्दर बनाने में मददे कर सकते हैं तो ये थी बैटा आपके आज की वरक्षीट काफी एजी वरक्षीट है आप आसानी से इस वरक्षीट को सॉल करके लिख सकते हो I hope आपको जितने भी कोशन इसमें गीवन है वो आपको क्लियर है कोई भी प्राब्लम है तो कमेंट करके पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेर जुरूर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले and thanks for watching have a nice day